Hey what's up guys, this is Sanjeev and welcome back to again my YouTube channel. So guys, आज के इस वीडियो में मैं फिर से आप सभी लोगों को एक बिल्कुल ही नए फेक लोन एप्लीकेशन का रिव्यू करके दिखाने जा रहा हूँ। ये लोन एप्लीकेशन सिर्फ ओनली आपके Aadhaar card, PAN card, selfie से लोन दे देता है। फेक लोन एप्लीकेशन है, अगर आपको लोन मिल जाता है तो लोन चुकाने की ज़रूरत नहीं है। बहुत ही ज़्यादा नया फेक लोन एप्लीकेशन है। अभी कुछ ही महीने पहले, अभी मुझे लगता है एक दो महीना ही हुआ होगा इस लोन एप्लीकेशन को आए हुए प्ले स्टोर पर। अभी मैं आपको ले चल के दिखाऊँगा इसका रिलीज़ डेट कौन सा है प्ले स्टोर पर, ठीक है। इस एप्लीकेशन के अबाउट सेक्शन में हम जाएंगे, पूरे इस एप्लीकेशन का टर्म्स एंड कंडीशन, कितने का लोन देता है, क्या कुछ सब कुछ पढ़ेंगे, कैसे लोन लेना है, सब कुछ डिटेल में बताऊंगा। सो गाइज, अगर चैनल पर नए हो गए चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को प्रेस कर देना, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। साथ ही में गाइज मैं आपको बता दूं, वही लोग ऐसे फेक लोन एप्लीकेशन से लोन के लिए अप्लाई करें जो कभी किसी फेक लोन एप्लीकेशन के ट्रैप में फंसे थे। उनको फेक लोन एप्लीकेशन वाले बहुत ज़्यादा परेशान किए, बहुत ज़्यादा प्रताड़ित किए। पाँच हज़ार का लोन देके उनसे दस हज़ार, बीस हज़ार, तीस हज़ार, चालीस हज़ार, इनफैक्ट यहाँ तक कि पचास पचास हज़ार रुपये तक ये फेक लोन एप्लीकेशन वाले लोगों का लूटे हैं। अगर आपका भी ये लोग लूटे हैं, आपको परेशान किए हैं, तो आप अपना बदला ले सकते हो। ऐसे फेक लोन एप्लीकेशन से लोन लेके अपना थोड़ा बहुत पैसा रिकवर कर सकते हो। बाकी जो लोग कभी किसी फेक लोन एप्लीकेशन के चक्कर में नहीं पड़े हैं, लोन वगैरह नहीं लिए हैं, वो लोग बिल्कुल भी ऐसे फेक लोन एप्लीकेशन से लोन के लिए अप्लाई ना करें। NBFC registered loan application से लोन के लिए अप्लाई करें। मेरे चैनल पर बहुत सारी वीडियोज़ मिल जाएंगी एनबीएफसी रजिस्टर्ड अच्छे अच्छे लोन एप्लीकेशन की, ठीक है। बाकी गाइस चलिए अब मैं आपको सीधे लेके चलता हूँ प्ले स्टोर पे और दिखाता हूँ इस लोन एप्लीकेशन का रिव्यू करके। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। सो गाइज आज की इस वीडियो में मैं इसी एप्लीकेशन का रिव्यू करने वाला हूँ। इसका नाम है इंस्टा नोवा, ठीक है, Insta Nova easy instant loans, ठीक है। 4.3 की रेटिंग है, 100 के प्लस इस एप्लीकेशन के डाउनलोड्स हैं। 4.3 की रेटिंग है, 100 के प्लस इस एप्लीकेशन के डाउनलोड्स हैं। गाइस यहाँ से नीचे से ऐसे यहाँ से सी ऑल रिव्यूज़ हो जाएगा। सी ऑल रिव्यूज़ करके आप रिव्यूज़ वगैरह पढ़ लेना, रेटिंग वगैरह देख लेना, देन आप लोन के लिए अप्लाई करना। बाकी ये जो 5533 की रेटिंग आपको दिख रही है ये सब पेड है। मेन आपको क्रिटिकल रिव्यूज़ में आना है, देन आपको चेक करना है। यहाँ पे देख लीजिए। सो गाइज यहाँ पे आप क्रिटिकल रिव्यूज़ में देख सकते हो, यहाँ पे वन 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 सब लोग इसको वन वन की रेटिंग दिया है। और यहाँ पे जो कमेंट है, जो ये लोग रिव्यूज़ दिए हैं, जो रिव्यूज़ लिखे हैं, ये सब आप खुद से पढ़ लेना, ठीक है, क्योंकि काफ़ी लंबा वीडियो हो जाता है, इसलिए आप खुद से पढ़ लेना। बाकी यहाँ पे क्रिटिकल रिव्यूज़ में आप देख सकते हो वन वन की रेटिंग इस एप्लीकेशन को मिली है। इसका मतलब ये है कि यहाँ पे जो आपको दिख रहा है, ये जो फाइव फोर का रेटिंग है, ये सब पेड है, और जो क्रिटिकल रिव्यूज़ में रेटिंग है वही असली है और इस लोन एप्लीकेशन की सच्चाई है वो। अब अबाउट सेक्शन चेक करते हैं। आपने आपको आरबीआई के थ्रू एनबीएफसी रजिस्टर्ड बताया है, बट ये है नहीं, ठीक है। बाकी यहाँ पे देख लीजिए आपको यहाँ पे मैं आपको बता दूं मिनिमम 500 लोन, मैक्सिमम 30,000 का लोन देने का दावा कर रहा है। Loan tenure minimum 92 days, maximum 180 days तक का। इंटरेस्ट रेट यहाँ पे maximum annual percentage interest rate है 36% का, ठीक है। यहाँ पे सब कुछ आप देख सकते हो, यहाँ पे सब कुछ लिखा हुआ है। बट गाइज ये कहीं से भी आपको 180 दिन का लोन नहीं देगा, ये सिर्फ 7 दिन का लोन देगा और 30,000 का लोन नहीं देगा। स्टार्टिंग में आपको 3, 4, 5 हज़ार, छः हज़ार, सात हज़ार इतने का ही लोन देगा, उससे ऊपर का नहीं देगा, ठीक है। तो ये सिर्फ आपको अपने ट्रैप में फंसाने के लिए अबाउट सेक्शन में ये सब लिखा हुआ है कि हम 500 से लेके 5000 से लेके 30,000 रुपये तक का लोन देते हैं, टेन्योर हमारा टोटल 180 दिन का मैक्सिमम है, ये ऐसे ही बस लिखा हुआ है। एग्जाम्पल यहाँ पे देख लीजिए, ये दे के समझाया है लोन एप्लीकेशन वाला कि 180 दिन के लिए आपको लोन मिलेगा। अगर आप 20,000 का लोन लेते हो तो इतना इंटरेस्ट रेट लगेगा, इतना प्रोसेसिंग फीस लगेगा, इतना आपके बैंक में डिस्बर्स किया जाएगा, इतना आपको टोटल रिपेमेंट करना है, इतना आपका हर महीना ईएमआई आएगा। ये भी सिर्फ आपको अपने ट्रैप में फंसाने के लिए। यहाँ पे देख लीजिए कैसे आप लोन के लिए अप्लाई करेंगे, तो आपकी उम्र 18 साल होनी चाहिए, ठीक है, और आपके पास वैलिड आईडी होना चाहिए और आप इंडियन सिटीजन होने चाहिए, आपके पास एक बैंक अकाउंट होना चाहिए, ठीक है, मोबाइल नंबर होना चाहिए। उसके बाद से एप्लीकेशन को प्ले स्टोर से डाउनलोड करना, मोबाइल नंबर डालना, ओटीपी आएगा वो डालना, Aadhaar card, PAN card, selfie डाल के केवाईसी अपडेट करके लोन के लिए अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। फिर आपको wait for the approval, wait for the approval मतलब अप्रूवल के लिए वेट करना है। बाकी यहाँ पे इनका मेल है, वो भी मुझे ऐसा लग रहा है कि फेक ही होगा। मेल वगैरह है, आप देख सकते हो, इनका मेल है, यहाँ पे आप देख सकते हो। मेल पे भी आप संपर्क वगैरह कर सकते हैं अगर चाहें तो। बाकी यहाँ पे गाइज अगर हम ऐप परमिशन की बात करें तो camera, location, phone, storage, other सबका परमिशन ले रहा है, लेकिन कहीं भी आपसे कॉन्टैक्ट्स का परमिशन नहीं ले रहा है। लेकिन कहीं ना कहीं फ़ोन वगैरह में ही कॉन्टैक्ट का परमिशन ये आपसे ले लिया होगा, जो फ़ोन का परमिशन ले रहा है, बाकी अदर का जो परमिशन ले रहा है उसी में कहीं ना कहीं आपके कॉन्टैक्ट लिस्ट का भी परमिशन लिया होगा और आपका कॉन्टैक्ट लिस्ट हैक कर सकता है। ये फेक लोन एप्लीकेशन था गाइस, इसका पूरा अबाउट सेक्शन मैं आपको पढ़ के बता दिया। हालांकि ये एनबीएफसी रजिस्टर्ड लोन एप्लीकेशन नहीं है, तो गांव देहात, इंडिया के बड़े सिटीज, छोटे सिटीज, सब जगह ये लोन देगा एकदम आराम से, क्योंकि ये कोई एनबीएफसी रजिस्टर्ड लोन एप्लीकेशन तो है नहीं, बिल्कुल फेक लोन एप्लीकेशन है। अगर गांव वगैरह में लोन देगा तो काफ़ी जल्दी गांव के लोग फंस जाते हैं ऐसे लोन एप्लीकेशन के ट्रैप में, तो डेफिनेटली गांव में तो लोन देगा ही देगा। बाकी ये कोई एनबीएफसी रजिस्टर्ड एप्लीकेशन नहीं है, नो हिडन चार्जेस, कोई भी हिडन चार्जेस नहीं है इस एप्लीकेशन का, ऐसा बोलना है। फास्ट अप्रूवल है एंड डिसबर्समेंट भी 100% ऑनलाइन प्रोसेस है, फास्ट है, fast loan approval and disbursement सब कुछ ऑनलाइन है, यहाँ पे आप देख सकते हो, ठीक है। बट गाइस पता नहीं क्यों मुझे लग रहा है ये एप्लीकेशन फेक है, क्योंकि मैं इसके एनबीएफसी के वेबसाइट पे भी गया था, इस एप्लीकेशन को कहीं भी मैं नहीं देखा, ठीक है। कहीं ना कहीं मुझे फेक लग रहा है। बाकी एक बार आप खुद से सर्च करना, पूरा रिव्यूज़ रेटिंग देखना, ठीक है, क्रिटिकल रिव्यूज़ ज़रूर देखना, पूरा टर्म्स एंड कंडीशन पढ़ना और दो चार जगह पता लगाना, देन इस एप्लीकेशन से लोन के लिए अप्लाई करना, अदरवाइज़ लोन अप्लाई मत करना। मुझे लगा ये फेक है तो मैं आपको बता रहा हूँ, मेरा ओपिनियन है सिर्फ, ये एजुकेशन पर्पज से ये वीडियो बनाया हूँ और कुछ नहीं, that's it. Okay so guys यही था आज के इस वीडियो में। चलिए मिलते हैं किसी और नेक्स्ट यूजफुल वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम भाई लोग।